जय माता दी। साथियों, आज सैर करते हैं Srirangam के पास 35 एकड़ भूमि पर फैली हुई Tropical Butterfly Conservatory की। यह Kaveri और Kollidam नदियों के किनारे पर है और 2012 में बनाई गई। इसमें 50 के करीब रेजिडेंट स्पीसीज हैं बटरफ्लाई के और अट्ठानवे माइग्रेंट स्पीसीज हैं। अब हम कुछ इंटरेस्टिंग बातें करते हैं butterflies के बारे में। ये बहुत ही सुंदर आकर्षक इंसेक्ट है जो फूलों का मधुपान करती है, पत्तियों के नीचे अंडे देती है और अंडे से निकला इसका लार्वा प्यूपा बनके तितली बनता है। तितली का दिमाग बहुत तेज होता है। देखने, सूंघने, स्वाद लेने, उड़ने के अलावा ये जगहें भी पहचानती है। वयस्क होने के बाद ये उस पेड़ या पौधे पर वापस आती हैं जहां उन्होंने अपना बचपन बिताया होता है। इस conservatory में बटरफ्लाई पार्क और एक नक्षत्र वनम है। यह Asia का सबसे बड़ा बटरफ्लाई पार्क है। यहाँ बटरफ्लाई ब्रीडिंग हैबिटेट बनाया गया और एक आर्टिफिशियल लेक बनाई गई। इंडोर कंजर्वेटरीज में एयर कंडीशनर्स और ग्रीन हाउसेस बनाए गए। तितलियों के आकर्षण के लिए सही प्रकाश व्यवस्था और पौधे लगे हुए हैं। यहाँ फूलों के पौधे, lawns, फव्वारे, आर्टिफिशियल पुल, बच्चों के लिए मनोरंजन के साधन, refreshment शॉप्स बनाए गए हैं और नौका विहार का प्रबंध भी है, एक तालाब भी है। पार्क की एंट्री पर नीली टाइगर बटरफ्लाई का स्कल्पचर है और कैटरपिलर्स और इंसेक्ट्स के स्कल्पचर्स भी हैं। नक्षत्र वनम में सुंदर पेड़ पौधे हैं और लोगों को अपने ग्रह नक्षत्रों के अनुसार पौधे लगाने की प्रेरणा दी जाती है। यहाँ स्कूल अपने छात्रों को और पेरेंट्स अपने बच्चों को पार्क दिखाने लाते हैं और उनकी जानकारी बढ़ाने के लिए लाते हैं।
इस पार्क में जाने के बाद मुझे भी इंटरेस्ट बढ़ा तितलियों में और कुछ जानकारी आपसे शेयर करती हूँ। दुनिया की सबसे तेज उड़ने वाली तितली मोनार्क तितली कहलाती है और यह एक घंटे में सत्रह मील की दूरी तय कर लेती है। सबसे बड़ी दुनिया की तितली जायंट बर्डविंग है और इसके पंखों का फैलाव 12 इंच से ज़्यादा होता है। मैंने एक दो दिन पहले एक वीडियो butterflies पे बनाई थी, उसे भी ज़रूर देखिए। Butterflies खाना अपने पैर से खाती हैं और ये लिक्विड डाइट लेती हैं। अगर टेम्परेचर 12 सेल्सियस से कम हो जाए तो ये उड़ नहीं पाती। इनको 10-12 फीट तक ही साफ नज़र आता है। वैसे इन्हें अल्ट्रावायलेट लाइट भी नज़र आती है। तितलियां पुनर्जन्म, परिवर्तन और आशा का प्रतीक मानी जाती हैं। साथियों, ऐसी ही दिलचस्प जानकारी के लिए और भारत के इंटरेस्टिंग स्थानों में घूमने के लिए और मेरे साथ पवित्र स्थानों के दर्शन करने के लिए please like, share and subscribe this channel. जय माता दी।